Hello everyone, very good evening to all of you. आप सभी का EXAM HUNT में एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी और कैसे चल रही है आप सभी की पढ़ाई? और आज हम जुड़े हैं क्लास सेवन के history chapter फोर के साथ, जिसका शीर्षक है मुगल साम्राज्य। और इसमें हम देखेंगे कि कौन-कौन से शासक ने कब से कब तक शासक किया और सबके शासन प्रशासन की व्यवस्थाओं को। तो आ, आज के इस वीडियो में हम जहांगीर से स्टार्ट करेंगे। कल की कल जो वीडियो हमने कराया था उसमें हमने लास्ट अकबर तक कराया था। तो आज आप देखेंगे कि जहांगीर में कौन-कौन से महत्वपूर्ण बिंदुएं जरूरी हैं। तो सबसे पहले हम जहांगीर के बारे में जानेंगे कि जहांगीर का शासनकाल कब से कब तक था। तो फ्रेंड्स, जहांगीर का शासनकाल 1605 से 1627 तक था। अकबर के सैन्य अभियानों को आगे बढ़ाया, यानी जहांगीर ने जो अकबर का पुत्र था वो अकबर के सैन्य अभियानों को आगे बढ़ाया। मेवाड़ के सिसोदिया शासक अमर सिंह ने मुगलों की सेवा स्वीकार की। सिखों, अहोमों और अहमदनगर के खिलाफ अभियान सफल नहीं हुए तो शासक शासन के अंतिम वर्षों में राजकुमार खुर्रम, जो शाहजहां के नाम से प्रसिद्ध हुए, ने विद्रोह किया था। अब इसमें एक और चीज़ इम्पोर्टेंट है फ्रेंड्स कि मेहरुन्निसा ने 1611 में जहांगीर से विवाह किया और उसे नूरजहां का खिताब मिला था। यानी मेहरुन्निसा जो 1611 में जहांगीर से विवाह किया, यानी आप समझ सकते हैं कि जहांगीर से शादी करने के बाद ही उन्हें नूरजहां का खिताब मिला था। ठीक है, अब हम बढ़ते हैं आगे। तो अब हम देखेंगे शाहजहां के बारे में। तो शाहजहां का शासनकाल कब से कब तक था? तो शाहजहां का शासन शासनकाल 1627 से सोलह तक था। और इसमें क्या था फ्रेंड्स, दक्कन के दक्कन में अभियान जारी रहे। अफगान अभिजात खान जहान लोदी पराजित हुआ। अहमदनगर के विरुद्ध अभियान हुआ जिसमें बुंदेलों की हार हुई और ओरछा पर कब्जा कर लिया। उत्तर पश्चिम में बल्ख पर कब्जा करने के लिए उज़्बेकों के विरुद्ध अभियान जो हुए, जो असफल रहा और फलस्वरूप कंधार सफाविदों के हाथ से चला गया। और 1632 में अहमदनगर को मुगल राज में मिला लिया गया और बीजापुर से सुलह के लिए निवेदन किया गया। ठीक है, अब हम आगे के बिंदुओं पे आगे बढ़ते हैं। तो सोलह सौ सत्तावन अंठावन में शाहजहां के पुत्रों के बीच उत्तराधिकारियों को लेकर झगड़ा हुआ और औरंगजेब की विजय हुई, जिसमें दारा शिकोह समेत उनके तीन भाइयों का कत्ल हुआ तथा शाहजहां को आगरा आगरा में कैद कर लिया गया। अब हम बढ़ते हैं आगे। अब हम देखेंगे औरंगजेब के बारे में। तो सोलह सौ अट्ठावन से 1707 तक सोलह में उत्तर पूर्व में अहोमों की पराजय हुई और 1680 में पुनः विद्रोह किया गया। उत्तर पश्चिम में यूसुफजई और सिखों के विरुद्ध अभियान में स्थायी सफलता मिली और मारवाड़ के राजपूत, ये जो मारवाड़ के राठौड़ राजपूत थे, उनका विरोध किया के कारण उनके मसलों में मुगलों का हस्तक्षेप हुआ। ठीक है, मराठा सरदार शिवाजी को आगरा में कैद कर लिया गया, परंतु वो भागने में सफल रहे। इसके बाद स्वयं को स्वतंत्र शासक घोषित कर मुगलों के खिलाफ अभियान चलाया। तो फ्रेंड्स, यहाँ से हमें ये पता चलता है कि औरंगजेब जो थे वो सोलह सौ अट्ठावन से 1707 तक यानी उनका शासनकाल था और 1707 में औरंगजेब की मृत्यु हो गई थी। सोलह में उसने क्या किया था तो उत्तर पूर्व में अहोमों को पराजय किया था और 1680 में पुनः विद्रोह कर दिया था। अब हम आगे की ओर आगे बढ़ते हैं। तो राजकुमार अकबर जो औरंगजेब का पुत्र था द्वितीय का विद्रोह, जिसमें उसे मराठों और दक्कन की सल्तनत का सहयोग मिला, अंततः वह सफाविद ईरान भाग गया। यानी जब उन्हें मराठा और दक्कनों को सल्तनत का सहयोग मिला था, उसके बाद वो अंत में क्या हुआ तो सफाविद यानी ईरान भाग गया था। सोलह सौ पचासी में बीजापुर और सोलह सौ सतासी में गोलकुंडा के मुगलों ने अपने राज्य में मिला लिया था। यानी ये सोलह सौ पचासी में बीजापुर और सोलह सौ सतासी में गोलकुंडा को मुगलों ने क्या किया था तो अपने साम्राज्य में मिला लिया था। सोलह सौ अंठानवे में दक्कन में मराठों के विरुद्ध अभियान हुआ, जिसमें मराठों द्वारा छापामार पद्धति का उपयोग किया गया। अब आपसे अगर पूछा जाए कि छापा मुगलों मराठों के द्वारा छापामार पद्धति का प्रयोग कब किया गया था तो आपका होगा सोलह सौ अंठानवे में दक्कन में मराठों के विरुद्ध अभियान में। उत्तर भारत में सिखों, जाटों, अहोमियों तथा दक्कन में मराठों के विद्रोह का सामना हुआ इसी वक्त। अब हम बढ़ते हैं आगे के बिंदुओं की ओर। तो इसमें इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स कि जहांगीर की माँ कौन थी? तो जहांगीर की माँ कछवा की राजकुमारी थी। वह अंबर यानी वर्तमान जयपुर के राजपूत शासक की पुत्री थी, यानी अंबर पुत्री थी और जिसे वर्तमान जयपुर के नाम से जाना गया है। और शाहजहाँ की माँ एक राठौड़ राजकुमारी थी, वह मारवाड़ यानी जोधपुर के शासक राजपूत शासक की पुत्री थी। ठीक है, अब हम आगे की ओर आगे बढ़ते हैं। तो उत्तराधिकारी की मुगल परंपराओं को अब हम जानेंगे कि इसमें कैसे क्या है। तो मुगल यानी सहदयाद की मुगल और तैमूर वंशों की प्रथा को अपनाते थे, जिसमें उत्तराधिकारी का विभाजन समस्त पुत्रों में कर दिया जाता था। यानी इन लोगों क्या करते थे तो ये अपने जो अपनी प्रथा थी उसमें सभी को अपना जो मतलब जो अपना वंश था, जो प्रथा था, अपनी ज़मीन जायदाद जो भी थे, वो सारे पुत्रों में समान रूप से विभाजित कर देते थे। ज्येष्ठाधिकार परंपरा नहीं थी। मुगलों के अन्य शासकों के साथ संबंध। मुगलों ने अनेक राजवंशों के खिलाफ अभियान चलाया। अनेकों ने भय से या संरक्षण हेतु मुगल सत्ता स्वीकार की और उन्हें उच्च पद भी दिए गए। मुगलों के अन्य शासकों के साथ संबंध। तो मुगलों ने अनेक राजवंशों के खिलाफ अभियान चलाया। अनेकों ने भय से या संरक्षण हेतु मुगल सत्ता स्वीकार की, उन्हें ऊंचे पद पर भी दिए गए। सिसोदिया राजपूतों को मुगलों ने हराया, परंतु हराने के पश्चात मुगलों ने सामान्य व्यवहार के साथ उन्हें उनकी जागीरी यानी वतन वतन जागीरी के रूप में वापस कर दिया। पराजित करने के बाद मुगलों ने किसी को अपमानित नहीं किया। शिवाजी को औरंगजेब द्वारा अपमानित करना एक अपवाद था। ठीक है, ये जो बताया गया कि मुगलों ने किसी को अपमानित नहीं किया और शिवाजी को औरंगजेब द्वारा अपमानित किया गया, तो यह एक अपवाद है। राजपूत कन्याओं से विवाह करके भी राजवंशों से संबंध स्थापित किए।
अब हम पढ़ेंगे मनसबदार और जागीरदार के बारे में। तो मुगलों के सेवा में आने वाले नौकरशाह मनसबदार कहलाए। मनसबदार शब्द का प्रयोग ऐसे व्यक्तियों के लिए होता था जिन्हें कोई मनसब यानी कोई सरकारी हैसियत अथवा पद नहीं मिलता था, सॉरी मिलता था। यह मुगलों द्वारा चलाई गई श्रेणी व्यवस्था थी जिसके जरिए पद, वेतन एवं सैन्य उत्तरदायित्व निर्धारित किए जाते थे। अब हम पढ़ेंगे जात के बारे में। तो जात की संख्या जितनी अधिक होती थी दरबार में अभिजात की प्रतिष्ठा उतनी ही बढ़ जाती थी और वेतन भी बढ़ जाया करता था। मनसबदार अपना वेतन राजस्व एकत्रित करने वाली भूमि के रूप में पाते थे जिन्हें जागीर कहते थे, जो तकरीबन एकताओं के समान थी। परंतु मनसबदार मुक्तियों से भिन्न अपने जागीरों पर नहीं रहते थे और ना ही उन पर प्रशासन करते थे। ठीक है फ्रेंड्स, अब आज की सीरीज़ में इतने ही इंपॉर्टेंट थे। अब कल की सीरीज़ में इसके आगे के महत्वपूर्ण बिंदुओं पर हम चर्चा करेंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और अगर आप नए लर्नर्स हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। इससे आपको आगे आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन टाइम पर मिलेगी। और अगर आप अभी तक हमारे सोशल मीडिया हैंडल को नहीं फॉलो किया है तो आप टेलीग्राम, फेसबुक, इंस्टाग्राम को फॉलो कर सकते हैं। इनकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करा दी गई है, जहां से आप डायरेक्ट इन जगहों को फॉलो कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आपका हमारे साथ जुड़े रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you friends, thank you for.